नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिलेंगी देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। प्रधानमंत्री मोदी की विदेश नीति से घायल हुआ पाकिस्तान, इस्लामिक देशों में बढ़ी भारत की पैठ। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में भारत की विदेश नीति में हुए बदलावों के सकारात्मक परिणाम सामने आने लगे हैं। इस विदेश नीति की बदौलत ही न केवल वैश्विक मंचों पर भारत का मान बढ़ा है, बल्कि नई दिल्ली से एक निश्चित दूरी बनाए रखने वाले इस्लामिक देश भी उसके करीब आने लगे हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब विवाद इसका एक सबूत है। अब तक छह मुस्लिम देशों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया है। दो हज़ार सोलह में सऊदी अरब ने प्रधानमंत्री मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान किंग अब्दुल अजीज शेज अवार्ड से नवाजा। यू ए ई ने दो हज़ार उन्नीस में पीएम मोदी को देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ जायद से सम्मानित किया। इसी तरह दो हज़ार उन्नीस में बहरीन और मालदीव ने, दो हज़ार अठारह में फिलिस्तीन और दो हज़ार सोलह में अफगानिस्तान ने भी प्रधानमंत्री मोदी को देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है। यह सभी सम्मान प्रधानमंत्री मोदी के इस्लामिक देशों के साथ करीबी रिश्तों को दर्शाते हैं। इसके विपरीत पाकिस्तान को भारत विरोधी बयानों के कारण अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर अब किनारे किया जाने लगा है। हाल ही में पाकिस्तान को सऊदी अरब के हाथों अपमान का सामना करना पड़ा, जब सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman ने पाकिस्तान के सेना प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा से मिलने से इनकार कर दिया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पाकिस्तान के रेल मंत्री शेख रशीद ने भारत को दी परमाणु हमले की धमकी, कहा मुसलमानों को नहीं होगा नुकसान। जी हां दोस्तों, अपने बयानों से अक्सर चर्चा में रहने वाले पाकिस्तान के रेल मंत्री शेख रशीद ने भारत के खिलाफ परमाणु बम का इस्तेमाल तक करने की धमकी दे डाली। शेख रशीद ने आगे कहा कि पाकिस्तान के पास परमाणु बम है जिसकी पहुंच असम तक है। इतना ही नहीं, रशीद ने कहा, कहा कि इन परमाणु हमलों में मुसलमानों को कोई नुकसान नहीं होगा। उसने आगे कहा कि अगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान में जंग होती है तो ये खूनी और आखिरी जंग होगी। पाकिस्तान के रेल मंत्री ने कहा कि हिंदुस्तान ने अगर पाकिस्तान पर हमला किया तो कन्वेंशन वॉर की कोई गुंजाइश नहीं होगी। इमरान खान के मंत्री ने कहा कि हमारा हथियार मुसलमानों की जिंदगियों को बचाते हुए असम तक टारगेट कर सकता है। शेख रशीद ने पहली बार यह धमकी नहीं दी है। दोस्तों इससे पहले भी शेख रशीद इस तरह के बड़बोले बयान पहले दे चुके हैं कई बार। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अयोध्या में एक हज़ार साल तक बुलंद रहेगा राम मंदिर, दीवारों पर आप भी दर्ज करा सकते हैं अपना नाम। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अयोध्या में लंबे इंतजार के बाद रामलला का मंदिर बनने जा रहा है। भूमि पूजन के बाद इसके निर्माण की प्रक्रिया तेजी से शुरू कर दी गई है। भूमि पूजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद रहे थे। दोस्तों, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र निर्माण ट्रस्ट के चंपत राय के अनुसार राम मंदिर का निर्माण होने में छत्तीस माह का समय लगेगा। मंदिर का निर्माण एक हजार साल को ध्यान में रखकर किया जा रहा है। ऐसी कोशिश है कि समाज का हर वर्ग श्री राम के दर्शन कर सके। उन्होंने बताया कि ट्रस्ट की तरफ से बैंक अकाउंट जारी किए गए हैं, इनमें लोग स्वेच्छा से दान दे सकते हैं। इसके अलावा तांबे की पत्तियां भी लोग भेज सकते हैं। दोस्तों, बताया जा रहा है कि स्टेचू ऑफ लिबर्टी की तर्ज पर तांबे की परत बनाकर मंदिर का निर्माण होगा। मंदिर सालों साल तक ऐसे ही खड़ा रहे, इसके लिए खास तरह से मंदिर निर्माण हो रहा है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, डब्ल्यू एच ओ ने कहा दुनिया में कहीं भी हर्ड इम्यूनिटी की स्थिति नहीं, सिर्फ वैक्सीन से उम्मीद बाकी। जी हां दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि W H O World Health Organization ने मंगलवार को कहा कि फिलहाल दुनिया के किसी भी देश में इस महामारी संक्रमण के खिलाफ हर्ड इम्यूनिटी उत्पन्न नहीं हुई है, यानी कि अपने आप महामारी खत्म नहीं हो रही है। डब्ल्यू एच ओ ने उन देशों के दावे को सिरे से खारिज कर दिया जो इस महामारी के घटते मामलों के मद्देनजर अपने यहाँ लोगों में हर्ड इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता के विकास पैदा होने का दावा कर रहे थे। डब्ल्यू एच ओ ने स्पष्ट कर दिया है कि हालत अब भी बुरे हैं और कोई भी देश ऐसा नहीं है जहां हर्ड इम्यूनिटी उत्पन्न होने जैसी स्थिति नजर आई हो। इसके अलावा डब्ल्यू एच ओ ने चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि बीस से लेकर चालीस साल के युवा इस महामारी का संक्रमण दुनिया भर में फैला रहे हैं, उन्हें सतर्कता बरतने की जरूरत है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की मांग, ईरान पर प्रतिबंधों को और कड़ा करे संयुक्त राष्ट्र संघ। जी हां दोस्तों, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका ईरान पर संयुक्त राष्ट्र के सभी प्रतिबंधों को दोबारा लगाने की बृहस्पतिवार को मांग करेगा। इसके साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ने जोर देकर कहा कि ईरान कभी भी अपने परमाणु हथियारों के लक्ष्य को हासिल नहीं कर सकेगा। दोस्तों, माना जा रहा है कि इस कदम से न सिर्फ ट्रंप प्रशासन के और अकेले पड़ने की आशंका है, बल्कि इससे संयुक्त राष्ट्र की साख पर भी सवाल खड़े हो सकते हैं। ईरान पर लगे प्रतिबंधों में दो हज़ार पंद्रह परमाणु समझौते के बाद नरमी आई थी, लेकिन राष्ट्रपति ट्रंप ने दो साल पहले अमेरिका को इस समझौते से अलग कर लिया। पिछले सप्ताह ईरान के हथियार रखने पर अनिश्चितकालीन के लिए पाबंदी लगाने का अमेरिका का प्रयास विफल रहा। अब अमेरिका कूटनीति माध्यम से अपना हित साधना चाहता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री मोदी ने धोनी को लिखी चिट्ठी, धोनी ने भी दिया जवाब। जी हां दोस्तों, टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस को इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया था, जिसके बाद दुनिया भर के लोगों ने धोनी को लेकर अपने विचार व्यक्त किए थे। अब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी माही को अपना मैसेज दिया है। पीएम मोदी ने धोनी को एक चिट्ठी लिखी, जिसे माही ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर किया। धोनी ने ट्वीट पर लिखा कि एक कलाकार, सैनिक और खिलाड़ी को तारीफ की कामना होती है, वो चाहते हैं कि उनकी मेहनत और कुर्बानियों को सभी पहचाने।
शुक्रिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आपकी तरफ से मिली तारीफ और शुभकामनाओं के लिए। दरअसल दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चिट्ठी में लिखा था कि नए भारत की रूह झलकती है जहां युवाओं की किस्मत उनके परिवार का नाम तय नहीं करता है, बल्कि वे खुद अपना मुकाम और नाम हासिल करते हैं। पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस को आपने सादगी भरे अंदाज में एक छोटा वीडियो शेयर किया जो पूरे देश में एक लंबी और बड़ी बहस के लिए काफी था। एक सौ तीस करोड़ भारतीय नागरिक निराश है, लेकिन साथ ही आपने पिछले डेढ़ दशक में भारत के लिए जो किया उसके लिए आपके शुक्रगुजार भी हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एक सितंबर से महंगा हो जाएगा फ्लाइट टिकट्स, सरकार ने बढ़ाई हवाई जहाज से जुड़ी यह फीस। जी हां दोस्तों, केंद्र सरकार ने एयरपोर्ट पर यात्रियों से ली जाने वाली सिक्योरिटी फीस में बढ़ोतरी कर दी है। इस बार सरकार ने एविएशन सिक्योरिटी फीस में दस रुपए प्रति यात्री की बढ़ोतरी कर दी है। अब एविएशन सिक्योरिटी फीस बढ़कर एक सौ साठ रुपए प्रति यात्री हो गई है। यह बढ़ोतरी एक सितंबर से जारी होने वाले एयर टिकट पर लागू होगी। दोस्तों, एयरपोर्ट पर बढ़ते सुरक्षा खर्च की लागत को वहन करने के लिए एविएशन सिक्योरिटी फीस में बढ़ोतरी की गई है। इससे हवाई यात्रा महंगी होने की संभावना जताई जा रही है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं क्या है भारत और पूरी दुनिया में इस महामारी की स्थिति। तो दोस्तों बात की जाए पूरी दुनिया की तो पूरी दुनिया में अब तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा दो करोड़ चौबीस लाख को पार कर गया है। साथ ही मौतों का आंकड़ा सात लाख अट्ठासी हजार को पार कर गया है। दोस्तों सर्वाधिक प्रभावित देश अमेरिका है, जहां पचपन लाख से भी ज्यादा संक्रमित हैं। दूसरा नंबर ब्राजील का है, जहां पर चौंतीस लाख से ज्यादा संक्रमित है। इन दोनों देशों के बाद में India, Russia, South Africa, Peru, Mexico, Colombia, Chile आदि देशों का नाम आता है। इसके बाद में दोस्तों अब जान लेते हैं क्या है भारत की स्थिति। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक ज़रूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों बात की जाए भारत की, तो भारत में इस वक्त तक इस महामारी के मरीजों का आंकड़ा लगभग उनतीस लाख को पार कर गया है। वहीं दोस्तों इस महामारी से मरने वालों का आंकड़ा भी पचपन हजार के करीब है। साथ ही सर्वाधिक प्रभावित राज्य की बात की जाए तो वहां महाराष्ट्र का नाम अव्वल पर आता है, जहां पर साढ़े छह लाख के करीबन संक्रमित हैं। दूसरा नंबर तमिलनाडु तीन लाख इकसठ हजार, उसके बाद आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, वेस्ट बंगाल, bihar, तेलंगाना आदि राज्यों का नाम आता है। इन सभी राज्यों में संक्रमितों का आंकड़ा एक लाख को पार कर गया है, कुछ में दो लाख को पार कर गया है और कुछ लाख कुछ में तीन लाख को पार कर गया है। इसके बाद में दोस्तों अगली बड़ी खबर, घूमने फिरने वालों के लिए बम्पर ऑफर, फ्री में इस महामारी के टेस्ट के साथ मिल रहे हैं और भी ऑफर। जी हां दोस्तों, लॉकडाउन के बाद दोबारा खुले टूरिज्म सेक्टर पर पर्यटकों के लिए लुभावने ऑफर लेकर आ रहा है। इस महामारी काल में आपको घर से निकलने के लिए होटल्स और ट्रेवल बुकिंग पोर्टल्स वो सब कर रहे हैं जो आम वक्त में देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों उदयपुर में ओबेरॉय ग्रुप की लग्जरी होटल उदयविलास तीन दिन और दो रात के पैकेज पर दस प्रतिशत का डिस्काउंट दे रही है।
साथ में ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर कॉम्प्लीमेंट्री दे रहे हैं। इसी तरह Leela palace Udaipur door to door transfer की सुविधा दे रहा है, जहां एक शानदार बी एम डब्ल्यू कार आपको ठीक आपके घर के सामने पिकअप करेगी और होटल तक छोड़ेगी। इसके अलावा दोस्तों छोटे बड़े होटल्स भी ऑनलाइन बुकिंग पर कई सारे आकर्षक ऑफर्स दे रहे हैं। इसके अलावा उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, यू पी और गोवा में पच्चीस से ज्यादा होटल्स चलाने वाले लग्जीरियर ग्रुप भी आपको सीधे घर से पिकअप करने की सुविधा दे रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में चौंतीस प्रतिशत बच्चे अपने आप ठीक हुए, नए सीरो सर्वे में और भी कई खुलासे। जी हां दोस्तों, देश में इस महामारी के मामले रोज नए रिकॉर्ड बना रहे हैं। हालांकि दिल्ली में इस महामारी के केस बीते कुछ दिनों में कम हुए हैं। इसी बीच दिल्ली में एक नया सीरो सर्वे किया गया, जिसमें कई चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। सर्वे में पता चला है कि पिछली बार के मुकाबले इस बार ज्यादा लोगों में इस महामारी की एंटीबॉडीज बनी है। नए सीरो सर्वे के मुताबिक दिल्ली के उनतीस पॉइंट एक परसेंट लोगों में इस महामारी के खिलाफ एंटीबॉडीज पाई गई हैं, यानी लोगों में इस महामारी का संक्रमण था और ये सभी लोग ठीक हो चुके हैं। दूसरे सीरो सर्वे की रिपोर्ट जारी करते हुए दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा कि ये सीरो सर्वे एक से सात अगस्त तक कराए गए थे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मौसम समाचार। जानिए आज के मौसम समाचार। रेड अलर्ट जारी, मूसलाधार बारिश के लिए हो जाएं तैयार, यहां तबाही मचा सकता है मानसून। जी हां दोस्तों, चार दिन तक देश के कई इलाकों में भारी बारिश होने की संभावना है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ने कुछ इलाकों के लिए रेड अलर्ट तो कुछ में ऑरेंज अलर्ट या फिर येलो अलर्ट जारी किया है। मानसून इस साल देश के कई राज्यों में मेहरबान रहा है। हालांकि ज्यादा बारिश के बाढ़ जैसे हालात भी बन रहे हैं। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, गुजरात के पूर्वी क्षेत्रों, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, पूर्वोत्तर भारत, झारखंड और जम्मू कश्मीर में हल्की से मध्यम बारिश हुई है। अगले चौबीस घंटे की बात की जाए तो इस दौरान कोंकण, गोवा, मध्य प्रदेश, विदर्भ, तटीय कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, गंगीय पश्चिम बंगाल में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। साथ ही ओडिशा, दक्षिणी छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्से, उत्तरी तेलंगाना, दिल्ली एन सी आर, उत्तरी पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और गुजरात के कुछ भागों में भारी बारिश की संभावना है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आम आदमी को लगा तगड़ा झटका, दिल्ली में इक्यासी रुपए पार पहुंची पेट्रोल की कीमतें। जी हां दोस्तों, तेल कंपनियों ने आज एक बार फिर से बड़ा झटका देते हुए पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर दिया है। वहीं डीजल की कीमतों में भी लगातार उन्नीसवें दिन किसी तरह की कोई बढ़ोतरी नहीं की गई। राजधानी दिल्ली में पेट्रोल दस पैसे महंगा होकर इक्यासी रुपए के भाव पर पहुंच गया है। करीब एक हफ्ते के भीतर दिल्ली में पेट्रोल सत्तावन पैसे प्रति लीटर तक महंगा हो गया है। वहीं दूसरी ओर डीजल की बात की जाए तो राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में डीजल के दाम तिहत्तर रुपये छप्पन पैसे पर स्थिर हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, gold silver price today. लगातार दूसरे दिन गोल्ड के भाव में आई भारी गिरावट, दो दिन में हुआ दो हज़ार से ज्यादा का नुकसान।
जी हां दोस्तों, विदेशी बाजारों में आई गिरावट की वजह से घरेलू बाजार में सोना खरीदना सस्ता हो गया है। महज दो दिन में दिल्ली सर्राफा बाजार में सोने की कीमतें दो हज़ार एक सौ बत्तीस रुपये तक घट गई है। वहीं इस दौरान चांदी की कीमतों में चार हज़ार रुपये से ज्यादा की गिरावट दर्ज की गई है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सोने की कीमतों में गिरावट का दौर जारी रहेगा। अमेरिकी सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व ने कंपनियों के तिमाही नतीजों पर खुशी जाहिर करते हुए कहा कि आने वाले दिनों में ग्रोथ को लेकर चिंताएं हैं। दोस्तों बात की जाए दिल्ली सर्राफा बाजार में सोने और चांदी की कीमतों की, तो दोस्तों दिल्ली के सर्राफा बाजार में निन्यानवे दशमलव नौ फीसदी शुद्धता वाले सोने का भाव चौवन हजार तीन सौ ग्यारह रुपये प्रति दस ग्राम से गिरकर बावन हजार आठ सौ उन्नीस रुपये प्रति दस ग्राम पर आ गया। वहीं दूसरी ओर चांदी की बात की जाए तो चांदी की कीमत सड़सठ हजार नौ सौ चौबीस रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पूरी दुनिया में डाउन हुआ जीमेल, ट्विटर पर लोगों ने डाले सवाल। जी हां दोस्तों, दुनिया भर के कई देशों में गूगल की लोकप्रिय ईमेल सर्विसेज जीमेल पर सर्वर गुरुवार को डाउन हो गया, जिसकी वजह से यूजर्स कहीं भी मेल नहीं भेज पा रहे थे। जीमेल के डाउन होने की समस्या की शिकायत यूजर्स ने सोशल मीडिया पर की। दो महीने में यह दूसरी बार है जब जीमेल को इतने बड़े पैमाने पर नुकसान उठाना पड़ा है। इस साल जुलाई में गूगल उपभोक्ताओं के पास भारत में एक मुश्किल समय था, क्योंकि जीमेल सेवाएं घंटों के लिए डाउन हो गई थी। भारत और कुछ अन्य देशों में उपभोक्ताओं ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शिकायत की कि वे जीमेल और अन्य गूगल सेवाओं का उपयोग करने में असमर्थ हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चीन ने खोला नया मोर्चा, एल ए सी पर एक सौ अस्सी डिग्री घूमने वाले सर्विलांस सिस्टम को लगाया। जी हां दोस्तों, पूर्वी लद्दाख में अतिक्रमण करने वाला चीन लगातार नई नई चाल चलने में लगा हुआ है। चीन ने अब शांत समझे जाने वाले उत्तराखंड सेक्टर में भी अपनी सक्रियता बढ़ाते हुए एल ए सी पर बने निगरानी सिस्टम को अपग्रेड कर दिया है। इस निगरानी तंत्र की सहायता से चीन भारतीय सेना की गतिविधियों पर चौबीस घंटे नजर रख सकता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की विरासत को मिल सकती है नई पहचान, दत्तक पुत्री ने दिया नायाब आइडिया। जी हां दोस्तों, वाराणसी से हड़सन राय में जब भारत रत्न बिस्मिल्लाह खान की सहनाई गूंजती थी तो हर कोई ठहर सा जाता था, लेकिन जिस जगह पर सुकून भरी नींद के लिए उस्ताद ने अमेरिका बसने का निमंत्रण ठुकरा दिया था, आज वही आशियाना खतरे में है। उनके निधन के चौदह साल के अंदर ही काशी वाले उनके घर पर पारिवारिक विवाद यूं गहराया है कि उस्ताद साहब की यादें तक खतरे में पड़ गई है। जब बिस्मिल्लाह खां की दत्तक पुत्री सोमा घोष ने मकान के तोड़े जाने की खबर सुनी तो इसकी जानकारी उन्होंने वाराणसी के जिला अधिकारी को देते हुए खां साहब के मकान को संरक्षित करके संग्रहालय के तौर पर विकसित करने की मांग की है। मकान बिस्मिल्लाह खां के बेटे स्वर्गीय मेहताब के नाम है और बहुत ही खस्ता हाल में है, जिस वजह से मकान को तुड़वाकर उसकी मरम्मत कराई जा रही थी। इस पर परिवार के कुछ मेंबरों को ऐतराज होने के बाद तय किया गया कि मकान बिल्डर को दे दिया जाए और खां साहब की विरासत को एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में तब्दील कर दिया जाए। फिलहाल वाराणसी वी डी ए ने मकान का नक्शा पास होने तक निर्माण को रोक दिया है। तो दोस्तों यह थे आज के तमाम मुख्य समाचार। अब दोस्तों इसके बाद में बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हां दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, कथकली किस राज्य का मशहूर नृत्य है? जी हां दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि कथकली किस राज्य में प्रसिद्ध नृत्य है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन ले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में तो आपको मिलेगा एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।